हाय दोस्तों, मैं मनोज सर, घटना चक्र सीरीज भारतीय राज्य व्यवस्था एवं शासन। तो देखिए दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वित्त आयोग है। तो संविधान के अनुच्छेद 280 में राष्ट्रपति द्वारा प्रत्येक पाँच वर्ष के अंतराल पर आवश्यकता अनुसार उससे पहले एक वित्त आयोग के गठन का प्रावधान करता है। इसका मुख्य कार्य संघ और राज्यों के बीच करों के शुद्ध आगमनों के वितरण के बारे में और राज्यों के बीच ऐसे आगमों के तत्संबंधित भाग के आवंटन के तरीके के संबंध में राष्ट्रपति को सिफारिश प्रस्तुत करना है। वित्त आयोग का वित्त आयोग भारत की समेकित निधि से राज्यों के राजस्व में सहायता अनुदानों को शामिल करने वाले सिद्धांतों की अनुशंसा भी करता है। यह राज्य की वित्त आयोग की सिफारिश के आधार पर राज्य की पंचायतों और नगर पालिकाओं की संसाधनों की अनुपूर्ति हेतु राज्य की संचित निधि के संवर्धन हेतु आवश्यक उपाय भी राष्ट्रपति को अनुशासित करता है। संविधान के अनुच्छेद दो सौ अस्सी एक के तहत वित्त आयोग राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाने वाले एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्यों से मिलकर बने हैं। प्रथम वित्त आयोग के गठन केसी नियोगी केसी नियोगी की अध्यक्षता अध्यक्षता में 22 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को किया गया था। चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष श्री श्री वाई बी रेड्डी थे। चौदहवें वित्त आयोग की सिफारिश की संदर्भ अवधि में वर्ष 2015 से 2020 तक थी। चौदहवें वित्त आयोग ने केंद्र के विभाजन कर पूल में राज्यों की हिस्सेदारी में बत्तीस प्रतिशत से बढ़ाकर बयालीस प्रतिशत करने की अनुशंसा की थी। पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन एन के सिंह की अध्यक्षता में किया गया था। पंद्रहवें वित्त आयोग ने वर्ष 2020-21 संदर्भ अवधि हेतु अपनी प्रथम रिपोर्ट पाँच दिसंबर 2019 को तथा वर्ष 2021-26 संदर्भ अवधि हेतु अपनी द्वितीय रिपोर्ट 9 नवंबर 2020 को सौंपी। पंद्रहवें वित्त आयोग ने केंद्र और करों के निवल आगमों में का इकतालीस प्रतिशत राज्यों के साथ साझा किए जाने की अनुशंसा की है। नवगठित जम्मू कश्मीर तथा लद्दाख संघ राज्य क्षेत्रों की आवश्यकताओं के वित्तीय हेतु यह कमी की गई है। उल्लेखनीय है कि अस्सीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2000 के तहत केंद्र द्वारा संग्रहित सभी करों के निवल आगमों के अतिरिक्त संग्रहण व्यय को घटाकर अनुच्छेद 270 को अनुच्छेद दो सौ उन्यासी के साथ मिलकर पढ़ने से परिभाषित को विभाजित करके पूल के रूप में संघ और राज्यों के मध्य साझा किए जाने की व्यवस्था की गई है। राज्य वित्त आयोग एक संवैधानिक संस्था है। अगला देखिए, समान रूप में भारत में प्रति पाँच वर्ष बाद वित्त आयोग की नियुक्ति की जाती है। पहला ऑप्शन क्या है? राज्य की वित्तीय स्थिति निर्धारित करने के लिए, केंद्र सरकार की वित्तीय स्थिति निर्धारित करने के लिए, केंद्रीय सरकार के वित्तीय संसाधन निर्धारित करने के लिए, केंद्रीय अनुदान और संघ के राजस्व में राजस्व में राज्यों का अंश निर्धारित करने के लिए। तो इसमें क्या सही है दोस्तों? डी।
अगला देखिए दोस्तों, निम्न में से किसी एक की सिफारिश के आधार पर संघ एवं राज्यों के बीच वित्तीय वितरण होता है। वित्त आयोग, अंतर्राज्यीय काउंसिल, योजना आयोग, सहकारी सहकारिता आयोग। तो इसमें क्या है? वित्त आयोग है। अगला देखिए, केंद्र तथा राज्यों के मध्य वित्त का विभाजन निम्न में से किसकी संस्तुतियों के आधार पर होता है? योजना आयोग की, लोक लेखा समिति की, वित्त आयोग की, राष्ट्रीय विकास परिषद की। तो वित्त आयोग की। अगला देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन से केंद्र और राज्यों के राजस्व बंटवारे के लिए मापदंडों की अनुशंसा करता है? वित्त आयोग, अंतर्राज्यीय काउंसिल, केंद्रीय वित्त आयोग, योजना आयोग। तो इसमें क्या है? वित्त आयोग है। अगला देखिए, केंद्र और राज्यों के बीच करों की शुद्ध आय के वितरण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी संस्था मूल सिद्धांत को निरूपित करेगी? योजना आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, वित्त आयोग, केंद्रीय वित्त आयोग। तो इसमें क्या है? वित्त आयोग है। अगला देखिए, वित्त आयोग का गठन किया जाता है प्रत्येक तीसरे वर्ष, दूसरे वर्ष, पांचवें वर्ष, चौथे वर्ष। तो पांचवें वर्ष होता है। वित्त आयोग का गठन किया जाता है चार वर्ष की अवधि के लिए, पाँच वर्ष की अवधि के लिए, सात वर्ष की अवधि के लिए, दस वर्ष की अवधि के लिए। तो पाँच वर्ष की अवधि के लिए। अगला देखिए दोस्तों, वित्त आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की योग्यताओं का निर्धारण भारत का राष्ट्रपति करता है। आर क्या है? अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा होती है, ये भी सही है। ए आर दोनों सत्य है और ए आर दोनों सत्य हैं, किंतु आर ए का सही व्याख्या नहीं करता है। अगला क्या है? ए सत्य है किंतु आर गलत है। डी क्या है? ए गलत है, आर सत्य है। अगला देखिए, वित्त आयोग के कार्य। अगला क्या है? भारत की संचित निधि से धन निकालने की अनुमति देना, गलत। प्राप्त करों के भाग को राज्य राज्यों के बीच में बांटना, ये सही है दोस्तों। अगला क्या है? सहायता अनुदान के लिए राज्यों के आवेदनों पर विचार करना, तो दो सही है, तीन सही है। और चौथा क्या है? संघ सरकार और राज्य सरकार बजट के प्रावधानों के अनुसार करों की उगाही कर रही है या नहीं, इसकी देखरेख करना तथा उस पर रिपोर्ट देना है। तो केवल एक, केवल दो और तीन, तीन और चार, केवल एक दो चार, तो केवल दो और तीन। अगला देखिए, वित्त आयोग का मुख्य कार्य क्या है? केंद्रीय करों में राज्य के भाग तथा केंद्र द्वारा राज्यों के लिए दी जाने वाली वित्तीय सहायता के सिद्धांत निर्धारित करना, राज्यों पर वित्तीय नियंत्रण। अगला देखिए, केंद्र पर वित्तीय नियंत्रण, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या है? केंद्रीय करों में राज्य के भाग तथा केंद्र राज्यों के लिए दी जाने वाली वित्तीय सहायता के सिद्धांत निर्धारित करना। अगला देखिए, वित्त आयोग के राष्ट्रपति को संस्तुति भेजने में मुख्य रूप से संबंधित है राज्यों को दी जाने वाली अनुदान के सिद्धांत से, राज्यों और केंद्र के बीच करों के बंटवारे से, न तो एक न तो बी और ए बी दोनों। तो इसमें क्या है? ए और बी दोनों है। भारत के वित्त आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए, वह वह अवसंरचना विकास हेतु विदेशी पूंजी अंतर प्रवाह प्रोत्साहित करता है। वह सार्वजनिक क्षेत्र के प्रतिष्ठानों को समुचित वित्त वितरण को सुगम बनाता है। वह वित्तीय प्रशासन में पारदर्शिता सुनिश्चित करता है। डी क्या है? इस संदर्भ में ए बी सी कथनों में से कोई भी कथन सही नहीं है। भारत में संघीय वित्त आयोग से संबंध रखता है राज्यों के बीच वित्त से, राज्यों और केंद्र के बीच वित्त से, केंद्र और स्वशासित सरकार के बीच से, इनमें से कोई नहीं। तो के, राज्य के केंद्र केंद्रों के बीच वित्त से।
अगला देखिए दोस्तों, केंद्र व राज्यों के मध्य बंटवारा वित्त बंटवारे का किसकी सिफारिश पर होता है? वित्त मंत्रालय, वित्त आयोग, reserve bank of India, NABARD. तो क्या है? वित्त आयोग है। अगला देखिए दोस्तों, तेरहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? इंदिरा राजरामन, सी रंगराजन, विजय केलकर, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या है? विजय केलकर है। चौदहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन सा है? Shanta Kumar, C Rangarajan, Y Y B Reddy, उपयुक्त में से कोई नहीं, वाई बी रेड्डी। अगला देखिए, वित्त आयोग का एक चेयरमैन होता है, सात अन्य सदस्य, पाँच अन्य सदस्य, चार अन्य सदस्य, इनमें से जि, सदस्य जितने समय पर राष्ट्रपति निर्णयित करे। तो क्या सही है? चार अन्य सदस्य। वित्त आयोग के एक चेयरमैन और चार अन्य सदस्य होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वित्त आयोग द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिश को संसद के सदन के समक्ष रखवाता है? भारत का राष्ट्रपति, लोकसभा का अध्यक्ष, भारत का प्रधानमंत्री, संघीय वित्त, अरे संघीय वित्त मंत्री। तो क्या है? भारत का राष्ट्रपति है दोस्तों। अगला देखिए, राज्य वित्त आयोग एक संवैधानिक निकाय है, सही है दोस्तों। संघीय वित्त आयोग पंचायतों को वित्तीय सहायता देने के लिए संस्तुति नहीं कर सकता है, तो ये गलत है। ए आर दोनों सही है, आर ए का सही स्पष्टीकरण है, ए आर दोनों सही है किंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है, ए सही है किंतु आर गलत है, ए गलत है किंतु आर सही है। तो इसमें क्या है? ए सही है किंतु आर गलत है। अगला देखिए, राज्य वित्त आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? यह एक अनौपचारिक संस्था है, यह एक संवैधानिक संस्था है, यह एक प्रशासनिक संस्था है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यह एक संवैधानिक संस्था है। अगला देखिए, राज्य वित्त आयोग एक है, विधिक संस्था, असंवैधानिक संस्था, संवैधानिक संस्था, उपयुक्त में से कोई नहीं, संवैधानिक संस्था। अब देख लीजिए दोस्तों, योजना आयोग और नीति आयोग। योजना आयोग एक सम योजना आयोग एक संविधानेतर संस्था थी, इसका संविधान में कोई उल्लेख नहीं है। इसे परामर्शदात्री संस्था भी माना जाता है। यह योजना आयोग का गठन केंद्रीय मंत्रिमंडल के एक संकल्प द्वारा 15 मार्च 1950 को किया गया था। प्रधानमंत्री इसके पदेन अध्यक्ष होता था। योजना आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष गुलजारी लाल नंदा थे। इसका मुख्य कार्य भारत की पंचवर्षीय योजना का निर्माण करना था। योजना आयोग को समाप्त करके उसके स्थान पर 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग अस्तित्व में लाया। नीति का national institution for transforming India. प्रधानमंत्री ही नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है। वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार हैं और इनसे पहले पद पर अरविंद पनगड़िया थे। नीति आयोग के उपाध्यक्ष का दर्जा भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री के समान है। नीति आयोग सहकारी संघवाद के सिद्धांत पर आधारित है। पंचवर्षीय योजनाओं के निर्माण में राज्यों की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को किया गया था। योजना आयोग का अंत किस प्रधानमंत्री ने किया? नरेंद्र मोदी, मोरारजी देसाई, अटल बिहारी वाजपेयी, आई के गुजराल। तो क्या है? नरेंद्र मोदी। अगला देखिए दोस्तों, भारत में नीति आयोग की स्थापना जनवरी 2015 में की गई। राष्ट्रपति के द्वारा जारी अध्यादेश से, संसद के एक अधिनियम से, संघीय मंत्री परिषद द्वारा एक परिणित एक विशिष्ट प्रस्ताव से, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो संघीय मंत्री परिषद द्वारा पारित एक विशिष्ट प्रस्ताव से। योजना आयोग को प्रतिस्थापित करते हुए निम्नलिखित में से किस दिन नीति आयोग अस्तित्व में आया? 15 अगस्त 2014, 6 दिसंबर 2014, 1 जनवरी 2015, 26 जनवरी 2015। तो इसमें क्या सही है? 1 जनवरी 2015। नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? राजीव कुमार, अमित कांत, अरविंद पनगढ़िया और राव इंद्रजीत सिंह। तो अरविंद पनगढ़िया सही है। अगला देखिए, योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? 10 मार्च 1950, 15 मार्च 1950, 16 मार्च 1951, 20 मार्च 1950। तो 15 मार्च 1950 योजना आयोग की स्थापना की गई राष्ट्रपति के द्वारा अध्यादेश जारी करके, संसद द्वारा एक कानून बनाकर। सी देखिए, संघीय मंत्री परिषद द्वारा एक विशेष प्रस्तावित करके। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी एक संविधित अरे संविधानेतर संस्था है? संघ लोक सेवा आयोग, वित्त आयोग, निर्वाचन आयोग, नीति आयोग। तो इसमें क्या सही है? नीति आयोग है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक संविधानेतर संस्था है? वित्त आयोग, नीति आयोग, निर्वाचन आयोग, अंतर्राज्यीय परिषद। तो क्या है? नीति आयोग। निम्नलिखित में से कौन सा एक संवैधानिक निकाय नहीं है? संघ लोक सेवा आयोग, राज्य लोक सेवा आयोग और वित्त आयोग, योजना आयोग नहीं है दोस्तों। निम्नलिखित में संविधान अरे संविधानेतर संस्था है संघ लोक सेवा आयोग, वित्त आयोग, योजना आयोग और चुनाव आयोग। तो इसमें क्या है? योजना आयोग। निम्नलिखित में से कौन सा एक संविधान का अंग नहीं है? तो निर्वाचन आयोग, वित्त आयोग और फिर इसके बाद क्या है? अंतर्राज्यीय परिषद, योजना आयोग। क्या है? योजना आयोग। निम्नलिखित में से कौन सी एक संवैधानिक संस्था निकाय नहीं है? वित्त आयोग, योजना आयोग, लोक सेवा आयोग, चुनाव आयोग। तो इसमें क्या है? योजना आयोग है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस निकाय, किन निकायों में संविधान उल्लेख नहीं है? राष्ट्रीय विकास परिषद, योजना आयोग, क्षेत्रीय परिषद। तो एक दो, केवल दो, एक और तीन, एक दो तीन। तो क्या है? एक दो तीन है। भारत की योजना आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? S Visvesvaraya Roy, Pandit Jawaharlal Nehru, P B Mahalanobis, John Mathai. तो इसमें क्या सही है? पंडित जवाहरलाल नेहरू। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री और रिजर्व बैंक ऑफ गवर्नर। तो प्रधानमंत्री। अगला देखिए, योजना आयोग की पदेन अध्यक्ष हैं राष्ट्रपति, वित्त मंत्री, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री। तो देखते हैं प्रधानमंत्री है। नीति आयोग के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो देखिए इस, इसका गठन योजना आयोग के स्थान पर किया गया, बिल्कुल सही है। इस, इसमें एक पूर्णकालिक अध्यक्ष होता है, ये गलत है। इसका गठन जनवरी 2015 में हुआ था। यह सहकारी संघ के सिद्धांत पर आधारित है। अगला देखिए, इनमें से कौन सा नीति आयोग से संबंधित है? नरेंद्र मोदी, कौशिक बसु, अमर सेन, पी चिदम्बरम। तो क्या है? नरेंद्र मोदी है। अगला देखिए, योजना आयोग का उपाध्यक्ष किसके सम, आ, किसके समकक्ष होता है? उपराष्ट्रपति, राज्य मंत्री, कैबिनेट मंत्री, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश। तो कैबिनेट मंत्री। अगला देखिए, योजना आयोग के उपाध्यक्ष को भारत सरकार की वरीयता क्रम का महत्व दर्जा दिया गया है? तो भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री के समान। अगला देखिए दोस्तों, इनमें से कौन सा योजना आयोग का उपाध्यक्ष नहीं रहा? डॉक्टर मनमोहन सिंह, प्रणब मुखर्जी, पी चिदम्बरम और मोंटे एस आहलूवालिया। तो इसमें पी चिदम्बरम नहीं थे। अगला <coughs> वित्त वित्त आयोग योजना आयोग के परस्पर विलय का प्रस्ताव किसने दिया था? D D Basu, Bhalchandra Goswami, L L B Mathur, Ashutosh Pandey. तो इसमें क्या है? L B Mathur. अगला देखिए दोस्तों, भारत में राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब की गई थी? 26 जनवरी 1950, 2 अक्टूबर 1950, 6 अगस्त उन्नीस सौ इक्यावन, 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन। तो क्या है? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन। अगला देखिए, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो भारतीय योजना आयोग का एक अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है, बिल्कुल सही है। तो भारत में नियोजन के लिए सर्वोच्च निर्णय संस्था योजना आयोग है, ये गलत है। अगला देखिए, योजना आयोग का एक सचिव राष्ट्रीय विकास परिषद का सचिव भी होता है, सही है। भारत का प्रधानमंत्री राष्ट्रीय विकास परिषद की अध्यक्षता होता है, ये भी सही है। राष्ट्रीय विकास परिषद। अगला देखिए, राष्ट्रीय योजना की उन्नति पर चर्चा करती है, राष्ट्रीय योजना के उद्देश्य की प्राप्ति के उपाय सूझती है और राष्ट्रीय योजना निर्माण के दिशा निर्देश प्रदान करती है। तो ये गलत है दोस्तों। एक दो तीन, दो तीन चार, एक दो चार, उपयुक्त सभी, तो एक दो तीन। अगला देखिए, निम्न में राष्ट्रीय विकास परिषद का भारत में कौन सा कार्य है? योजना के क्रियान्वयन हेतु राज्यों के संसाधनों एवं प्रयासों को गतिशील करना, सभी महत्वपूर्ण क्षेत्रों में सामान्य नीतियों का विकास करना, देश के सभी क्षेत्रों में संतुलित विकास को सुनिश्चित करना, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो उपयुक्त में से कोई नहीं। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय विकास परिषद की रचना करते हैं? प्रधानमंत्री, अध्यक्ष वित्त आयोग, संघीय मंत्रिमंडल के मंत्रीगण, राज्य के मुख्यमंत्री। एक दो तीन, एक तीन चार, दो चार, एक दो चार। तो इसमें क्या है? केवल एक तीन चार है। राष्ट्रीय विकास परिषद का मुख्य संबंध है पंचवर्षीय योजनाओं के अनुमोदन से, ग्राम विकास योजनाओं के क्रियान्वयन से, विकास परियोजनाओं के निर्माण से, केंद्र और राज्य के वित्तीय संबंधों से। तो पंचवर्षीय योजनाओं के अनुमोदन से। अगला देखिए क्या है, राष्ट्रीय विकास परिषद के सचिव के रूप में भूमिका कौन निभाता है? सचिव वित्त मंत्रालय, सचिव योजना मंत्रालय, सचिव योजना आयोग, सचिव वित्त आयोग। तो इसमें क्या है? सचिव योजना आयोग। निम्नलिखित में से कौन सा योजना आयोग था राज्य सरकारों के बीच सम, अरे समन्वयकर्ता का कार्य करता है? राष्ट्रीय एकीकरण एकीकरण परिषद, वित्त आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राष्ट्रीय विकास परिषद। राष्ट्रीय विकास परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? भारत की योजना आयोग का उपाध्यक्ष, भारत का प्रधानमंत्री, भारत का वित्त मंत्री, भारत का उपराष्ट्रपति। तो इसमें क्या है? भारत का प्रधानमंत्री। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, धन्यवाद।